अभिमन्यो बड़ी बड़ी आंके करते हुए कहता है मतलब कल रात तु अमोधिता के साथ नहीं बलकि यामिनी के साथ था युग जट से कहता है हाँ यार और नहीं तो क्या अभी बताया ना मैंने कि मैं यामिनी के साथ था कच्वा अपनी भौवे उपर नीचे करते हुए युग से पूछता है फिर कल रात तेरे और यामिनी के बीच कुछ हुआ युग को कच्वे की बात समझ में नहीं आती और वो मुझ बनाते हुए पूछता है कुछ हुआ से तेरा क्या मतलब है कच्वा शर्माते हुए कहता है अरे मतलब वही जो एक लड़की और लड़की के बीच में होता है जब वो दोनों अकेले रहते हैं तु तो रात भर यामिनी के साथ था तो तुम दोनों के बीच तो जरूर कुछ न कुछ हुआ होगा बता ना फिर क्या क्या किया तुने यामिनी के साथ युग मासूमियत के साथ जवाब देता है बाते की और कुछ नहीं किया हाँ उसने मचली भी खिलाई थी मुझे वो भी ताजा ताजा मेरे सामने नदी में से पकड़ कर कच्वा चिड़ते हुए कहता है तेरी मचली की तो सारे जूट क्यों बोलता है सीधे सीधे बताना क्या किया तुने कल रात हमसे कैश सा शर्माना आखिर हम भी तो तेरे दोस्त ही है हम किसको बताने वाले हैं जो तू बताने से इतना डर रहा है युग अपनी बात पर जोड देते हुए कहता है अरे बताया तो हम दोनों ने रात में बस बाते की और फिर हम सो गए और कुछ नहीं किया कच्वा जट से बोलता है अरे तो वही पूछ रहा हूं तुम दोनों साथ साथ सोयते क्या युग कच्वे पर चिलाते हुए कहता है तू ना कच्वे तेरा दिमाग कुछ जादा ही गंदा हो क्या है जरूरी नहीं यदि एक लड़का और लड़की रात भर साथ में रुगे तो उनके बीच कुछ चुआ हो युग का गुसा देखकर कच्वा शर्म से अपना सिर नीचे जुका लेता है युग अपनी बात पूरी करते हुए कहता है हम दोनों रात में जोपड़ी में बैट कर बस बाते कर रहे थे और बाते करते करते ही कब मेरी आँख लग गई मुझे पता ही नहीं चला और जब सुबा उठा तो सूरज निकल चुका था पर यामनी वहाँ पर नहीं थी शायद वो अपने बाबा के पास चली कई होगी और मैं यहाँ आ गया तुम लोग भी ना कुछ भी सोचते हो अच्छा मैं जा रहा हूँ मुझे बहुत नीदा रही है थकान भी हो रही है ऐसा लग रहा जैसे बदन तूट रहा हो यूग के यह बोलते ही उसके दोस्त उसे हैरानी के साथ घूरने लग जाते है इतना कहकर यूग अपने कमरे की तरफ जाने लग जाता है यूग के जाते ही कच्छवा अभी मन्यो और कायर से बोलता है देखा तुम दोनों ने इस स्यूक को, अभी कह रहा था रात में बाते करते करते कब नींद लग गई उसे पता ही नी चला, और अब कह रहा है कि नींद आ रही है, मुझे सोने जाने तो, बदन दर्द कर रहा है। आकिर रात में इसने ऐसा क्या किया जो इसका इतना बदन दर करने लग गया अभी मन्यों और कायर कच्छवे की बात का कुछ जवाब नहीं देते हैं काफी हद तक उन्हें कच्छवे की बात ठीक लग रही थी इस तरफ अमोधिता अपने कदम ग्रेव्याड कोठी की तरफ बढ़ा रही थी उसने बंगला मुटा घाट पार कर लिया था और वो काला ज़ाडी जंगल पार कर रही थी काला ज़ाडी जंगल में गहरा सर्नाटा चाय हुआ था हरे भरे पेड़ होने के बावजूद भी हवाई नहीं चल रही थी अमोधिता अपने कदम आगे बढ़ाते हुए कहती है आज तो चाहे कुछ भी हो जाए मैं यूगजी हुई आवाज सुनाई देती है ये तो ने अच्छा नहीं किया अच्छा नहीं किया अमोधिता औरत की फुसफुसाती हुई आवाज सुनकर अमोधिता जहां पर थी वहीं पर रुख जाती है अमोधिता घबराते हुए खुद से कहती है ये कैसी आवाज थी इतना कहकर अम कान कुछ जादा ही बच रहे हैं मुझे ने जादा देर तक हेड़फोन में गाने नहीं सुनने चाहिए थे यह उसी का असर है इतना कहकर अमोधिता फिर से आगे बढ़ने लग जाती है अभी अमोधिता ने एक दो कदम ही आगे बढ़ाए थे कि उसे फिर से एक औरत की फुस अमोधिता घबराते हुए खुद से कहती है ये क्या हो रहा है मेरे साथ कौन है यहां पर फिर औरत की आवाज सुनाई देती है बुरे कर्मों का बुरा फल अमोधिता तेरे प्रांट जाएंगे निकल अमोधिता अपने आसपास देखते हुए घबराते हुए कहती है कौन ह तुम औरत की हसते हुए आवाज सुनाई देती है अमोधिता अपने चारों तरफ देखने लग जाती है पर उसे कोई दिखाई नहीं देता वो घबरा जाती है अमोधिता की कुछ समझ नहीं आता कि वो क्या करे औरत की फिर आवाज सुनाई देती है थू तो गई अमोधिता तु आज नहीं बशने वाली, तेरी हिम्मत कैसे हुई यूग पर वशी करन करने की? ये बात सुनकर अमोधिता की आँखे फटी की फटी रह गई थी, उसे साम सून किया था, अमोधिता मनी मन सोचने लग जाती है, ये आवाज के सौरत की है और उसे कैसे पता चला की मैंने यूग ची को अपने वश में करने के लिए उन पर टोना किया था, अगर ये है कौन और मेरे सामने क्यों नहीं आती, औरत की फिर हंसने की आवाज सुनाई देने लग जाती है, अमोधिता घबराते हुए कहती है, कहीं ये यक्षनी तो नहीं, पर ये कैसे हो सकता है, यक्षनी को तो खुद पापा और फुपाजी ने मिलकर उस रात को कैद कर दिया था, फिर ये कौन हो सकती है? कुठी की तरफ भागते जा रही थी, उसके पीछे से किसी और के भी कदमों की आहट सुनाई दे रही थी, जो उसकी तरफ लगातार बढ़ते जा रही थी, औरत की फिर आवाज सुनाई देती है, बड़ा शौक है न तुझे जादू टोना करने का, रुक जा, रुक जा की तो उसकी मौत निश्यत है, अमोधिता भागते भागते ठकने लग गई थी, उसकी सांसे फूलने लग गई थी, उससे अंदाजा हो गया था कि वो अब जादा देर तक भाग नहीं सकती थी, उसके पीछे से आती हुई कदमों की आहट तेज हो गई थी, ऐसा लग रहा थ अमोधिता कि उसके पीछे जो शक्सारा था, वो जल्दी ही अमोधिता के करीब पहुँशने वाला था, अमोधिता भागते भागते ठकने ही वाली थी, कि तभी सामने से आते हुए एक लड़के से वो टकरा चाती है, वो लड़का कहता है, अरे अमोधिता तुम, जब अमो हट के साथ घबराते हुए कहती है मुझे बचा अभी मनिय। वरना वो मुझे मारते prayer अभी मनिय। हैरानी के साथ पूťता है कौन अमूदिता? कौन तुम्हे मारतेगी? अमूदिता अपने हाथ से काला ज़ारी जंगल की और इशारा करते हुए वो, वो वही अभी मन्यू वो मुझे मार देगी अमोधिता इतना कहकर चुप हो जाती है अभी मन्यू फिर अमोधिता से पूछता है कौन अमोधिता? जब अमोधिता अपने सामने नजरे करती है और काला जारी जंगल में उसे कोई दिखाई नहीं देता तो वो समझ जाती है कि अभी मन्यू को यक्षुनी के बारे में कुछ भी बताना ठीक नहीं है अभी मन्यू बहुत चालाक है और वो अपना दिमाग लगा कर सवाल पूछ कर समझ जाएगा कि उसने युक पर टोना किया था अमोधिता बात को घुमाते हुए कहती है वो जंगली बिल्ली अभी मन्यू अभी मन्यू बिचकते हुए कहता है क्या कहा जंगली बिल्ली अमोधिता अभी मन्यू को अपनी बात पर भरुसा दिलाते हुए कहती है हाँ अभी मन्यू वो जंगली बिल्ली मेरा पीछा ही नहीं छोड़ रहे थी ऐसा लग रहा था मुझे मार कर ही दम लेगी वो तो अच्छा हुआ तो मा गए वरना पता नहीं वो जंगली बिल्ली मेरा क्या हाल करती अमोधिता तुम्हारा दिमाग तो ठीक है न तुम किस जंगली बिल्ली की बात कर रही हो मैं तो इतने दिनों से जंगल पार कर रहा हूँ पर मुझे तो कोई जंगली बिल्ली आज तक नहीं दिखी अमोधिता फटाक से बोल देती है वो सब को नहीं दिखती है अभी मन्यू बस औरतों को दिखती है ये सब छोड़ो और ये बताओ यूग जी कहां पर है अभी मन्यू को अमोधिता की बाते बहुत अजीब लगती है पर वो जानता था कि अमोधिता के पीछे दिमाग खपाना बेकार है वो कब क्या बोलती है उसे खुद पता नहीं होता है अभी मन्यू अमोधिता की सवाल का जवाब देते हुए कहता है यूग तो ग्रेव्याट कोठी में है अपने कमरे के अंदर सो रहा होगा भी अमोधिता अपना मूँ फारते हुए कहती है क्या कहा यूग जी सो रहे हैं वो भी अभी तक? इतनी देर तक भी भला कोई सोता है क्या? वो क्या है न कल रात यूग रॉंका मुझा घाट पर गया था न तो आज सुबह ही आया तो उसकी नीन पूरी नहीं हुई इसलिए सुबह आते से ही सो गया अमोधिता मनी मन सोचने लग जाती है अगर यूग ची कल रात रॉंका मुझा घाट पर थे तो मुझसे मिलने क्यों नहीं आये? वो सारी रात घाट पर क्या कर रहे था अकेले? अमोधिता ये सब सोची रही थी कि तभी अभी मन्यों उसे टोकते हुए कहता है अरे अमोधिता कहां खो गई? अमोधिता जवाब देती है कहीं नहीं बस यूई ये बताओ अभी मन्यों तुम कहां पर जा रहे हो? वो मैं रॉंका मुझा गाउं जा रहा हूँ कल वांगला तो हा रहे न तो उसी सलसले में काम है अमोधिता चालाकी के साथ कहती है क्या काम है अभी मन्यों तुम्हे वांपर? अगर तुम चाहो तो मैं अपने पापा से बोल देती हूँ वो जल्दी करवा देंगे तुम्हारा काम अभी मन्यों अमोधिता की चालाकी समझ जाता है कि वो जानना चाहती थी कि उसे क्या जरूरी काम था अभी मन्यों भी बड़ी चालाकी के साथ जवाब देता है अरे उसकी कोई जरूरत नहीं अमोधिता मैं तुम्हारे पापा से बात कर चुका हूँ बस जाकर उनसे मिल कर आना है और यदि तुम चाहो तो उनसे पूछ सकती हो मुझे क्या काम है वहाँ पर वैसे कल बहुत बड़ा सर्प्राइज मिलने वाला है तुम्हें मेले में अमोधिता एक्साइटेड होते हुए कहती है क्या का सर्प्राइज वो भी मुझे कैसा सर्प्राइज अमोधिता मैंने कहा न सर्प्राइज है और सर्प्राइज बताय नहीं जाते समझी, वो तो तुम्हें कल मेले में आकर ही पता चलेगा अच्छा आप मैं जाता हूँ, अगर देर हो गई तो तुम्हारे पापा गुस्सा करेंगे मेरा नमबर किसी और को ना दे दे इतना कहकर अभी मन्यू वहाँ से जाने लग जाता है अभी मन्यू को टोकते हुए कहती है अरे अभी मन्यू सुनो तो, यूग जी अपने कमरे में ही है न अभी मन्यू जवाब देता है हाँ मोधिता, अभी बताया तो तुम्हें तुम ग्रेव्यार्ट को ठीके दर्वाजे को धक्का देना वो खुल जाएगा मैं लॉक करके नहीं आया हूँ तुम यूग के जगने का इंतिजार कर सकती हो वैसे भी उसे सोय हुए तीन-चार घंटे हो गए है हो सकता है तुम्हारे जाने से उसकी नीन खुल जाए वैसे कल तक तुम्हारे नाम की बड़ी माला जप रहा था वो अगर क्या जादू किया है तुमने उस पर अभि मन्यू की बात सुनकर अमोदिता घबरा जाती है और घबराते हुए कहती है मैं? मैं क्या जादू करूँगी भला यूग जी पर? मुझे जादू टोना करना थोड़ी आता है तुम भी न अभि मन्यू कुछ भी बोलते रहते हो मैं क्या तुम्हे सौदाइन लगती हूँ? अमोदिता की बात सुनकर अभि मन्यू हक्का बक्का रह जाता है वो मन्ही मन सोचने लगता है ये अमोदिता को सौदाइनों के बारे में किस ने बता दिया? अभी मन्यू से रहा ने जाता और वो अमोदिता से पूछी लेता है अमोदिता तुम्हें सौधाइनों के बारे में कैसे पता है क्या तुम किसी सौधाइन को जानती हो अभी मन्यू की बात सुनकर अमोदिता घबरा जाती है वो बड़ी हिम्मत से अपनी बात पर जोर देते हुए जवाब देती है अभी मन्यू, तुम शायद भूल रहे हो, मैं भी इसी गाउं की हूँ और गाउं का क्या इतिहास है, यहाँ पर क्या-क्या होता है, मुझे सब पता है, समझे अभी मन्यू को अमोधिता की बातों पर विश्वास नहीं होता है, उसे लगने लग जाता है, कहीं अमोधिता ही तो सौधाईन नहीं है यही देखने के लिए वो उसके पैर देखने लग जाता है जब वो नीचे अपना सिर करता है तो देखता है कि अमोधिता ने जूती वाली सैंडल पहनी हुई थी जो कपड़ों की बनी हुई थी जिस कारण अभिमन्यू को अमोधिता के पैर दिखाई नहीं दे रहे थे आपकामीटर की ही दूरी पर थी अमोधिता की दिमाग से उस्सवरत की आवाजे से हड़ गई थी जो उसे काला जहरी जंगल में सुनाई दे रहे थी अब तो उसके दिमाग में ये बात चल लही थी कि अगर युक शाम को उससे मिलने के लिए निकला था तो वो उससे मिलने के लिए हवेली क्यों नहीं आया वो रॉंकमुझा घाट पर ही क्यों रुख गया आखिर वो अकेले वहाँ पर राद भर क्या कर रहा था यही सब सोचते हुए अमुदिता ग्रेव्यार्ड कोठी के दर्वाजे के पास पहुँच जाती है जैसा कि अभी मन्यू ने बताया था दर्वाजा बस ठिका हुआ था अमुदिता जैसे ही दर्वाजे को धक्का देती है दर्वाजा चर्मराते हुए खुल जाता है अमुधीता ग्रेवियाड कोठी के अंदर घुसते से ही कहती है यूगची कहां परें आप? आप अभी तक सोई रहें क्या? यूगची कोई जवाब नहीं आता है अमुधीता अपने एक अदम यूग के कमरे की तरफ बढ़ाते हुए कहती है कोई जवाब नहीं आया इसका मतलब ये हुआ कि ग्रेवियार कोठी में यूग जी के अलावा कोई नहीं है बस मैं हूँ और यूग जी बढ़िया है आज मेरे और यूग जी के बीच कोई नहीं आ सकता मैं आज यूग जी के साथ वो सब करके ही दमभरों की चाहे कुछ भी हो जाए यही सब बढ़ बढ़ाते हुए अमुदिता अपने कदम यूग के कमरी की ओर बढ़ाने लग जाती है जब वो यूग के कमरे के पास पहुँशती है तो देखती है कि यूग गेहरी नीद में बैट के उपर पीट के बल सो रहा था अमुदिता यूग के पास जाते हुवे कहती है अरे यूग जी तो अभितक सो रहे हैं अभी मन्यों ने तो बताया था युग जी तीन चार घंटे से सो रहे हैं उस हिसाब से तो युग जी को अभी तक उठ जाना चाहिए था आखिर रात में इन्होंने ऐसा क्या कर लिया जो इन्हें इतनी नीदा रही है अमोदिता युग का चेहरा देखते हुए कहती है युग जी को उठा दू क्या? उठाओं या नहीं उठाओं कुछ समझ नहीं आ रहा क्या करूं उठेंगे तबी तो मेरे साथ वो करेंगे पर ऐसे उठाना ठीक नहीं होगा कितने प्यार से सो रहे हैं मेरा तो मनी नहीं कर रहा युग जी को उठाने का एक काम करती हो यहीं पर बैठी रहती हो जब युग जी उठेंगे और आँखे खोलते ही सबसे पहले मुझे देखेंगे तो खुश हो जाएंगे और खुशी के मारे सीधे मुझे गले लगा लेंगे इतना सोचकर अमोधिता शर्माने लग जाती है और युग के बिस्तर के पास ही जगा बना कर बैठ जाती है अमोधिता युग को सोते हुए देखने लग जाती है और उसके जगने का इंतजार करने लग जाती है इंतजार करते करते ही दो तीन घंटे बीच जाते हैं पर युक की नींद भी तक नहीं खुली थी अमोदिता उबासी लेते हुए कहती है ये युक जी तो उठी नहीं रहे, अब क्या करूं मैं? मैं तो बोर हो गए, मेरे मुबाइल में तो बैटरी भी नहीं है कि फेस्बुक ही चला लूँ अब करू तो क्या करू मैं? इतना कहकर अमोदिता अपनी नजरे युक के कमरे के चारो और घुमाने लग जाती है अमोदिता सोची रही थी कि वो क्या करे तभी उसकी नजर युक के कमरे के अंदर रखे टेबल पर पढ़ती है जिसके उपर टाइप राइटर रखा हुआ था अमोदिता टाइप राइटर को देखते हुए कहती है अरे, ये टाइप राइटर किसका है? इतना कहकर अमोदिता बिस्तर पर से उठती है और टेबल के पास रखी कुरसी के उपर जाकर बैट जाती है अमोदिता टाइप राइटर को देखते हुए कहती है ये टाइप राइटर तो बहुत पुराना लग रहा है पर ये आया कहां से? पिछली बाचब में यहां पर आई थी तब तो ये टाइप राइटर यहां पर नहीं था कहीं यूग जी ने इसे किसी कबारी सदू नहीं खरी था ये यूग जी भी ना पता ने क्या क्या करते रहते हैं लगता है इन्हें अंटीक चीज़े कलेक्ट करने का शौक है पर देखना शादी के बाद मैं सब कुछ बदल दूगी ऐसे फिजूल खर्चे नहीं करने दूगी उन्हें अमोधिता ये सब बड़ बड़ा ही रही थी कि तभी उसकी नजर टेबल पर फैले काग्जों पर पड़ती है जिस पर हाथों से कुछ लिखा हुआ था वहीं पर एक पैन और चश्मा भी रखा हुआ था अमोधिता उन काग्जों को हाथ लगाते हुए कहती है इसमें तो और्गैनिक खेती के बारे में लिखा है कि शुरुआत कैसे करनी है, कौन-कौन सी फसन लगानी है पर इसमें ये सब क्यों लिखा है यूग जी ने कुछ समझ नहीं आ रहा अरे हाँ, याद आया, मैं तो भूली गई थी यूग जी और्गैनिक खेती का स्टार्ट अप करने ही तो आए है यहाँ पर तो खेती के प्लांस के बारे में तो लिखेंगे ही न मुझे लव लेटर थोड़ी लिखेंगे मैं भी न, कुछ भी सोचती हूँ इतना केकर अमोधिता टेबल पर ही रखे चश्मे को उठा कर पहनते हुए कहती है हरे यह चश्मा तो और भी पुराना लग रहा है ज़रा लगा कर देखू तो कैसा लगता है मुझ पर अमोधिता अपना मोबाइल निकालती है और उसमें अपना चेहरा देखते हुए कहती है मैं तो पूरी मा की तरह लग रही हूँ लगूंगी भी क्यों नहीं आखिर मैं सौधाइन जो हूँ मेरे अंदर उन्ही के गुर्टों है पर समझ नहीं आता ये युग जीतना पुराना चश्मा क्यों पहनते हैं इन्हें तो अपने लिए नया चश्मा ले लेना चाहिए यही सब बरबराते हुए अपना चेहरा मुबाइल में देखते हुए अमोधिता अपनी लटों को सवारी रही थी कि तभी उसे मुबाइल के अंदर एक काला साया दिखाई देता है जिसे देख कर उसकी जान हलक में आ जाती है अमोधिता खुद से कहती है यह साया किसका था इतना कहकर अमोधिता पीछे मुडने लग जाती है पर जब वो पीछे मुडती है तो वहाँ सिवाए युक के और कोई नहीं था जो की गहरी नीन में सो रहा था अमोधिता जट से वो चश्मा उतार कर टेबल पर रखते हुए कहती है इस चश्मे में तो कुछ भी दिखाई देता है जो चीज नहीं है वो भी पता नहीं यूग जी कैसे पहन लेते हैं अमोधिता ने इतना कहा ही था कि तभी उसे किसी के कदमों की आहर्ट सुनाई देने लग जाती है अमोधिता कदमों की आहर्ट सुनते हुए कहती है लो आ गए यूग जी के दोस्त इनको भी अभी ही आना था एक काम करती हूँ, कुछ भी बहाना करके यहां से जाने के लिए बोल देती हूँ, आखिर तभी तो मैं यूग जी के साथ वो सब कुछ कर पाऊंगी जब ग्रेव्यार्ट कोठी में कोई होगा नहीं, यही सब सोचते हुए अमुदिता कुर्सी पर से उठती है और यूग के क अमुदिता का दिल तहक जाता है और वो मनी मन सोचने लग जाती है, कि यक्षनी यहां पर भी आगई क्या फिर से, लगता है यह आज मुझे नहीं चोड़ने वाली, और यह क्या बखवास कर रही हो, कौन हो तुम, कुछ दिर तक सन्नाटा चाय रहता है, पर कुछी देर ब अपने कदम आगे बढ़ाने वारी होती है, तभी फिर किसी औरत की फुसफुसाती हुई आवाज सुनाई देती है, तुझा ना चाती है कौन हो मैं, तो सुन, मैं यक्षनी, तेरी मौत, यह आवाज सुनकर अमुदिता की रूख कांप उठती है और उसके हाथ पैर थर-थ कांपने लग जाते हैं, ग्रेवियार्ट कोठी में यक्षनी के हसने की आवाजें गूजने लग जाती है, अमुदिता घबराते हुए कहती है, क्या, क्या कहा तुमने, यक्षनी, यक्षनी की आवाज सुनाई देती है, हाँ, मैं यक्षनी, तेरी मौत, तुने युक पर ट अमुदिता जवाब का इंतजार करने लग जाती है, पर कोई जवाब नहीं आता है, अमुदिता मनी मन सोचने लग जाती है, यक्षनी मेरे साथ अब क्या करने वाली है, ये मुझे क्या सजा देने वाली है, मैं तो अपने साथ राई भी नहीं लाई जिससे ये यक्षनी ट पुहार लगाई रही थी कि तब ही उसे एहसास होता है कि उसकी जांखों को कोई चूरा है। अमोधिता घबराते हुए कहती है ये तुम मेरे साथ क्या कर रही हो यक्षिनी मैं कोई मर्द नही हूँ जो तुम मेरे साथ ऐसा कर रही हो मैं अंदर से औरती हूँ अमोधिता को एसास होता है कि पहले तो कोई बड़े ही प्यार से उसकी जांखों को सहला रहा था पर देखते ही देखते कोई अद्रिश शक्ति उसकी जांखों को अपने बाजियों की पूरी ताकत से मसलने लग जाती है अमोधिता दर्द से कराते हुए कहती है नई अक्षिनी मुझे दर्द हो रहा है ऐसा मत करो छोड़ो मुझे अमोधिता दर्द से करा ही जा रही थी पर वो अद्रिश शक्ति उसे छोड़ने का नाम ही नहीं ले रही थी अमोधिता को मैसूस होता है कि पहले तो वो अद्रिश शक्ती उसकी जांखों को मसल रही थी पर देखते ही देखते वो अद्रिश शक्ती उसकी जांखों से उसके बदन के उपर के हिसे की और अपना हाथ बढ़ाने लग जाती है हाद बढ़ाते बढ़ाते ही वो उसके वक्ष तक पहुँच गई थी अमोधिता चीकती है नहीं एक्षिनी रुख जाओ ये सब मत करो मुझे इतनी बड़ी सजा मत तो मैं तुम्हारी शिकार नहीं बनना चाहती अमोधिता नहीं इतना कहा ही था कि तभी अचानक से उसने जो कुर्टी पैजामा पहनी हुई थी उसके पैजामी का नाड़ा अपने आप खुलने लग जाता है अमोधिता की कराहनी की आवाज के साथ उसके आंसू भी निकलने लग जाते है अमोधिता रोते हुए कहती है रुख जाओ येक्षिनी ऐसा मत करो रुख जाओ मुझे अपना शिकार मत बनाओ मैं युग जी पर अब कभी अपने डोरे नहीं डालूँगी उनसे दूरी रहूँगी छोड़ दो मुझे अमोधिता ने इतना कहा ही था कि अगले ही पल उसका पैजामा अपने आप नीचे हो जाता है उसके नगन टांगे दिखने लग जाती है जो किसी पगडंडी की तरह हिले जा रही थी अमोधिता को एहसास होने लग जाता है कि कोई उसकी कुर्ती को उपर उठा रहा है उस कुर्ती को उसके बदन से निकालने की कोशिश कर रहा है अमोधिता अपने शरीर की पूरी ताकत लगा कर उस सद्रिश शक्ती को रोकने की कोशिश कर रहे थी पर उसकी सारी कोशिशे नाकाम हो रहे थी अमोधिता रोते हुए कहती है येक्षिनी ये सब गलत है मैं भी एक स्त्री ही हूँ और तुम भी एक स्त्री होकर तुम दूसरे स्त्री के साथ ये सब कैसे कर सकती हो तीस शोर तो मुझे मैं बादा करती हूँ कि युग जी से दूर रहूँगी उनके पास कभी नहीं भटकूंगी अमोधिता ने अपने दोनों हाथों से अपनी कुर्टी को कसकर पकड़ कर रखा हुआ था तब ही उसे ऐसास होता है कि जैसो सद्रशी शक्ती ने उसकी कुर्टी को छोड़ दिया हो अमोधिता अपनी सलवार को वही पर फर्श पर पड़ा रहने देती और वहां से भागने लग जाती है उस वक्त अमोधिता को ग्रिवार्ट कोठी से बाहर जाना ही ठीक लगता है वो वहां से भागने लग जाती है अमोधिता भागते भागते अभी सीडियों तक पहुची ही थी कि तभी सीड़ियां उतरते वक्त उसका पैर फिसल जाता है और वो गुलाटी खाते हुए सीड़ियों से गिरने लग जाती है फर्ष पर पहुँचते ही वो बेहोश हो जाती है दो घंटे बात अमोधिता बेहोश पड़ी हुई थी जब वो धीरे धीरे अपनी आखे खोलती है तो उसकी आखों के सामने युक का चैरा था जो उसे आखे फार फार कर देखे जा रहा था अमोधिता लेटे लेटे ही अपने आसपास नजरे खुमाने लगती है और देखती है कि इस वक्त वो युक के कमरे में उसके बिस्तर के उपर लेटी हुई थी अमोधिता होश में आते हुए कहती है युक ची आख युक हर बड़ाहट के साथ पूछता है तुम ठीक तो हो ना अमोधिता अमोधिता कुछ जवाब देती उससे पहले ही उसे याद आता है कि यक्ष्णी ने उसकी सलवार उतार दी थी वो जट से अपनी नजरे अपने पैरों की तरफ घुमाती है और देखती है कि उसने सलवार पहनी हुई थी उसके लेफ पैर में मोच आई थी जिस पर यूग ने कॉटन के क्रेप बैंडिश लपेड दी थी जिस कारण उसका लेफ पैर पूरी तरह से कवर हो गया था अमोधिता मनी मन सोचने लग जाती है मेरी सलवार तो यक्ष्णी ने उतार दी थी फिर ये मेरे बदन पर कैसे यूग अमोधिता के चेरे के एक्स्प्रेशन देखकर समझ जाता है कि वो क्या सोच रही थी यूग अमोधिता से अपनी नजरे चुराते हुए कहता है वो अमोधिता तुम्हे सलवार मैंने पहनाई है पर तुम फिक्र मत करो मैंने कुछ देखा नहीं सलवार पहनाते हुए मैंने अपनी नजरे फेर ली थी कसम से पापा की कसम अमोधिता धीरे से बरबराती है मरे हुए लोगों की कसम कौन खाता है यूग जी खाना है तो अपनी मा की कसम खाये न ऐसे कैसे विश्वास कर लूँ मैं आपका आपने कुछ तो देखा होगा आखिर आप भी एक मरदी तो है यूग अमोधिता की बातों पर ध्यान नहीं देता है और अपने मन में चल रहे सवाल उससे पूछने लग जाता है अमोधिता तुम सीडियों से गिर कैसे गई और तुमने अपनी सलवार क्यों उतार दी थी मेरे कमरे के बाहर वो तो अच्छा हुआ तुम्हारे चीखने की आवास सुनकर मेरी नेंद खुल गई थी और सही टाइम पर मैं आगे वरना पता नहीं तुम्हारा क्या होता अमोधिता मनी मन सोचने लग जाती है अब मैं युकशी को कैसे बताओ कि ये सब यक्षनी ने मेरे साथ किया अगर ये बता दू तो उन्हें ये भी बताना पड़ेगा कि यक्षनी ने मेरे साथ ये सब क्यों किया था अमोधिता युक के सवाल का जब कुछ जवाब नहीं देती तो युक फिर उससे उस पर दबाओ बनाते हुए पूछता है अमोधिता मैं कुछ पूछ रहा हूँ मेरे सवालों का जवाब दो आखिर ये सब क्या था मेरे तो कुछ समझ ही नहीं आ रहा अमोधिता बात को दबाते हुए कहती है युक जी इस बारे में मैं आपको कुछ नहीं बता सकती बस ये समझे कि ये लड़कियों वारी प्रॉब्लम है जो आपको बताने ठीक नहीं है अमोधिता बात को बदलते हुए कहती है ये सब छोड़िये तो फिर हम वो करे अमोडिधा के मन में यक्षणी के लिए डर तो था पर योग को अकेले में देखकर उसके अंदर की वासना जग गई थी एक पल के लिए वो यक्षणी को भूल गई थी और वो योग के साथ संभूग करना चाहती थी यूग को अमोधिता की बात समझ नहीं आती इसलिए वो मूँ बनाते हुए कहता है वो करे मतलब मैं कुछ समझा नहीं तुम कहना क्या चाहती हो अरे वही चो उस दिन आप मेरे घर में करने आये थे हम दोनों जोपडी के अंदर करने ही वाले थे कि तभी वहाँ पर पापा और बलु काका आ गए थे याद आया कुछ आपको यूग अपना सिर पकड़ते हुए कहता है क्या करने वाले थे मुझे कुछ याद क्यों नहीं आ रहा है इस बारे में पर फिर यूग ची को कुछ याद क्यों नहीं आ रहा है अमोधिता यूग को फिर बीती यादे याद दिलाने की कोशिश करते हुए कहती है अरे यूग ची याद कीजे ना कल दिन पर आपने और मैंने बात की थी और पर आप शाम को मुझ से मिलने के लिए हवेली भी तो आने वाले थे पर फिर आप आई क्यों नहीं अभी मन्यू बता रहा था कि आप मुझसे मिलने के लिए निकले तो थे पर रॉंक का मुझा घाट पर ही सारी रात रुख गए थे आखिर आप वहाँ पर क्या कर रहे थे यूग रात की बात याद करते हुए कहता है मैं तुमसे कहा मिलने आने वाला था मैं तो मश्री रेने गया था और वहीं पर मुझे यामी नहीं यूग अपनी बात पूरी करता उससे पहले ही अभी मन्यू की आवाज सुनाए देती है अरे अमोधिता ये तुम्हें क्या हो गया जब यूग पीछे मुड़ता है तो देखता है कि दर्वाजे की देलीज पर अभी मन्यू खड़ा हुआ था जो अमोधिता को इस हालत में देखकर शौक्ड हो गया था अभी मन्यू अपने कदम अमोधिता के पास बढ़ाते हुए कहता है ये क्या हालत बना ली तुमने अपनी अमोधिता आखिर ये सब हुआ कैसे अमोधिता बहाने बनाते हुए कहती है कुछ नहीं अभी मन्यू मेरा बस पैर फिसल गया था सीड़ियों पर ये तो मोच आ गई अभी मन्यू साहनू भूती देते हुए कहता है अच्छा तो ऐसी बात है यूग अभी मन्यू से पूछता है अभी मन्यू तू कहां चले गया था मुझे भीना बताए अभी मन्यू जवाब देता है अरे काम से गया था रौंका मुझा गाउ क्यों गया था अभी मन्यू अमोदिता की तरफ देखते हुए बात को दबाते हुए कहता है अरे बताता हो ना बाद में योग इतनी भी जल्दी क्या है योग अभी मन्यू का चेहरा देखकर समझ जाता है कि जरूर कुछ ऐसी बात थी जो अभी मन्यू अमोदिता के सामने नह अभी मन्यू जवाब देता है, अरे वो कल वांगला त्योहार है ना, तो रात में डांस भी होना है, तो उसी के लिए कपड़े लेने गए हैं, उसका भी एक अलग से ड्रेस कोड होता है ना डांस करने के लिए, अभी मन्यू और यूग आपस में बात करी रहे थे कि तभी अम अमोधिता को मना करते हुए कहता है, अरे अमोधिता तुम ऐसे कैसे जाओगी, मेरी बात मानू तो तुम आज रात यहीं पर रुख जाओ, मामी जी से मैं बात कर लूगा अमोधिता का मन तो चाह रहा था कि वो रात में वँग के साथ हो सब कर ले, पर तभी उसके मन में य रेव्यार्ट कोटी में रुखना खत्रे से खाली नहीं है। कहीं रात में यक्षनी ने उसे अपना शिकार बना लिया तो इसी डर से अमोधिता युक को मना करते हुए कहती है। नहीं नहीं युक जी मैं खुद चली जाओंगी आप क्यो तकलीफ करते हैं अभी मन्यू मन ही मन सोचने लग जाता है। जाला की बहरे सवालों से मेरे मू से सारी बात उगला लेगा कि मेरे साथ यहां पर क्या हुआ था। इसलिए अकेले जाना ही ठीक रहेगा। अमोधिता को विस्तर पर से उतरने में थोड़ी प्रॉब्लम तो होती है पर जैसे तैसे वो उतर जाती है। अमोधिता वहां से लंगडाते लंगडाते जाने लग जाती है। अब फिक्र मत कीजे मेरी। इतना कहकर अमोधिता दर्वाजे की देहलीज को पार कर लेती है और वहां से चली जाती है। अमोधिता के जाते ही योग अभी मन्यू से पूछता है। अब बताएगा कि क्यों गया था तू रॉंका मुझा गाम। अभी मन्यू फटाक से जवाब देता है। हाँ बताता हूँ। देख तुझे पता है ना कि बिंदू ने हमें बताया था कि जो सौधाइन होती है उनके पैर के अंगुठे का नाकून नहीं होता है। योग अभी मन्यू की बात से हामी भरते हुए कहता है। हाँ बताया था तो तो उसने ये भी बताया था कि आसपास के गाउं की सारी ओरते वांगला त्योहार में आएंगी। तो मेरे पास एक आइडिया है जिससे हम पता लगा सकते हैं कि उनमें से कौन सी ओरत सौधाइन है। योग हट-बड़ा हट के साथ पूछता है। क्या आइडिया है तेरे पास? अभी मन्यू योग को अपना आइडिया बताते हुए कहता है। तो सुन, आइडिया कुछ इस प्रकार है कि अभी मन्यू योग को पूरी बात बता देता है कि उसके पास सौधाइन के बारे में पता करने का क्या आइडिया है। सब कुछ सुनने के बाद यूग अभिमन्यू को घूरते हुए कहता है। तुझे लगता है ये आइडिया काम करेगा। अभिमन्यू यूग को भरोसा दिलाते हुए कहता है। अरे 100% काम करेगा। तु जानता नहीं ये गाउं की ओर्टों को, इन्हें फ्री की चीज़ें कित पढ़ रही थी। रजनी की एक नजर किताब पर थी, तो दूसरी नजर दिवार पर लगी घड़ी पर। वो बार-बार किताब पढ़ते जा रही थी और घड़ी की तरफ देखते जा रही थी। रजनी किताब के पन्ने पल्टाते हुए कहती है। ये नालायक अमोधिता अ उसके पास कितनी दौलत है। इतना कहकर रजनी वापस से किताब पढ़ने लग जाती है। और उसका मन बेचैन हो रहा था ये बात जानने के लिए कि अमोधिता अपने मकसद में काम्याब हुई होगी या फिर नहीं। रजनी खुद से बढ़ बढ़ाती है। ये अमोधित चलने वाला। रजनी अमोधिता के बारे में सोची रही थी कि तभी अमोधिता की कराहते हुए आवाज सुनाई देती है। जब रजनी पीछे मुड़ती है तो अमोधिता की हालत देखकर दंग रह जाती है। अमोधिता लंगडा लंगडा कर चल रही थी और उसके पैर प क्रेप बैंडिज बंदी हुई थी रजनी अमोधिता को उपर से लेकर नीचे तक देखते हुए कहती है ये तुझे क्या होगी अमोधिता ये पैर में गरम पट्टी क्यों बांद कर रखी है तुने और यूग ने मिलकर कुछ जादा ही कर लिया क्या जो इतना लंगडा लंग घर पर आकर काम करना पड़ेगा इसलिए ये पैरों में पट्टी बांद कर आई है जान बुझकर अमोधिता अपना मूप फुलाते हुए कहती है कि तुम कैसी बाते कर रही हो मा तुम्हें मेरी हालत देखकर लगता है कि मैं नाटक कर रही हूँ यहाँ पर मैं अपनी जान बचा कर आई हो और तुम हो की कुछ भी बोले जा रहे हो रजनी हैरानी के साथ कहती है जान बचा कर आई है मतलब अमोधिता रजनी को सारी घटनाए बता देती है जो भी उसके साथ ग्रेव्यार्ट कोठी जानी के बग और ग्रेव्यार्ट कोठी के अंदर घटी थी सब तेरा ये कहना है कि पहले उस यक्षणी ने तुझ पर काला जारी जंगल में हमला किया और फिर ग्रेवियार्ट कोठी में। अमुदिता हामी भरते हुए कहती है, हाँ मा और नहीं तो क्या, रशनी अमुदिता पर भिनाते हुए कहती है, तुझ पागल हो रही है क्या, कहीं भांगवाँ खाकर तो नहीं आ गई तुझ ये कैसे हो सकता है? अमुदिता रजनी को अपनी बात पर विश्वास दिलाते हुए कहती है मा मैं सच कह रही हूँ मेरी बात पर यकीन करू मैं आपको बता नहीं सकती कि वो यक्षुनी मेरे साथ क्या कर रही थी मुझे तो बताने में भी शर्म आती है उसने मेरी सलवार उतार दी थी वो तो अच्छा हुआ कि मैं उसके चंगल से छूट गई परना पता नहीं वो मेरे साथ क्या करती वो यक्षुनी मर्दों को तो अपनी हवास का शिकार बनाती है साथ में औरतों को बनाना भी शुरू कर दिया पता नहीं उसके अंदर ये कैसी हवस भरी हुई है जो मिटती ही नहीं रच्णी को अभी भी अमूदिता की बातों पर विश्वास नहीं हो रहा था वो यकीन नहीं कर पा रही थी कि यक्षुनी अमूदिता के साथ ऐसा कुछ कर सकती थी रजनी अमूदिता की सारी बातों को नकारते हुए कहती है ऐसा कैसे हो सकता है अमूदिता तू ही बता यक्षनी को तो खुद तेरे पापा और फुफजी ने कैद किया था फिर वो तेरे साथ ये सब कैसे कर सकती है जरूर तेरा दिमाग ठिकाने पर नहीं है अमूदिता अपनी बातों पर जोर देते हुए कहती है मा मेरा दिमाग बल्कुल ठिकाने पर है समझी आप मेरी बात पर यकीन कीजिए अमूदिता कुछ सोचते हुए कहती है मा ये भी तो हो सकता है उस यक्षनी को किसी ने आजाद कर दिया ओ अब रजनी को अमोधिता की बातों पर विश्वास होने लग जाती है अमोधिता अपनी बात को आगे जारी रखते हुए कहती है मा वो यक्षिनी तो आजाद हुई ही साथ में यूग जी पर जो हमने मिलकर टोना किया था ना हो भी तूट किया रजनी चीकते हुए कहती है क्या? हाँ मा मैंने यूग जी को इतने इशारे किये पर वो कुछ समझे ही ने उन्हें तो कुछ भी याद नहीं है कि इन दो तीन दिनों में उन्होंने मेरे साथ क्या-क्या बाते की और क्या-क्या करने की कोशिश करी थी एक और बात कल यूग जी मुझसे मिलने के लिए ग्रेवियार्ट कोठी से निकले तो थे पर आये नहीं सारी रात रौंका मुझा घाड में थे वो पता नहीं वहाँ पर वो क्या कर रहे थे? रशनी कुछ सोचते हुए कहती है अगर यूग तुझसे मिलने के लिए निकला था तो यहाँ पर आये क्यों नहीं? आगर ये सब क्या चक्कर है? वही तो मा मेरी तो कुछ समझ में नहीं आ रहा कि ये सब क्या हो रहा है? ऐसा लग रहा है जो चीज हम हासिल करने पाले थे वो हमारी मुठी से फिसलती जा रही है अमोधिता तू शायद भूल रही है हम सौधाइन है और सौधाइन इतनी आसानी से अपने हाथों से कोई चीज छूटने नहीं देती है अमोधिता समझ जाती है कि रजनी के दिमाग में कुछ न कुछ तो खिच्डी जरूर पक रही थी अमोधिता से रहा नहीं जाता और वो रजनी से पूछी लेती है मा, अब क्या चल रहा है तुमारे दिमाग में? रजनी जवाब देने की जगा अमोधिता से ही सवाल पूछ लेती है कल क्या है अमोधिता? अमोधिता सोचते हुए कहती है कल तो वांगला तो हारे रजनी गुस्से से कहती है वो तो मुझे भी पता है कल वांगला तो हारे पर कुछ और भी है सोच जरा अमोधिता अपने दिमाग पर दोर देते हुए कहती है कल क्या है मा? कहीं तुम्हारे और पापा की शादी की साल गिरा तो नहीं है रजनी अमोधिता पर दाहारते हुए कहती है नालाइक लड़की तुझे शादी के अलावा कभी कुछ और सूचता नहीं क्या जब दे कुछ तब शादी की रट लगाते रहती है अमोधिता मूब बनाते हुए कहती है मा तुमी बता दो ना कल क्या है मुझ पर गुस्सा क्यों कर रही हो रशनी जवाब देती है कल अश्टमी है और कल रात हम वो करने वाले हैं जो मैं करना नहीं चाहती थी पर लगता है वो करना ही पड़ेगा उसके बिना काम नहीं चलने वाला अमोधिता लंबी आह भरते हुए कहती है मा तुम क्या करने का सोच रही हो रशनी अमोधिता की बात पर ध्यान नहीं देती और खुद से बढ़ बढ़ाती है उससे ही सारे सवालों के जवाब मांगने पड़ेंगे उससे बुला नहीं पड़ेगा अमोधिता मूँ बनाते हुए कहती है मा ये तुम क्या बखबख कर रही हो किसे बुलाने की बात कर रही हो तुरेशनी जवाब देती है कर्ण पिशाचनी को अमोधिता अपना मूँ पहाड़ते हुए कहती है मा कहीं तुम कर्ण पिशाचनी साधना की बात तो नहीं कर रही हो जिसके बारे में तुमने मुझे उस दिन बताया था हाँ मैं उसी सादना की बात कर रही हूँ कल रात हम कर्ण पिशाचनी सादना करेंगे पर मा तुम तो कह रही थी कि ये बात में करेंगे इसे करना बड़ा मुश्किल है और इसे तो अमा वस्याय या पूर्णिमा को किया जाता है न हाँ पर लगता है कल ही करना पड़ेगा क्योंकि हमारे पास वक्त बिलकुल नहीं है हमें कल ही जानना पड़ेगा कि आखिर यक्षनी आजाद हुई है या नहीं और ये भी कि यूग का वशीकरन किसने तोड़ा है कौन है जो यूग और तेरे बीच में आने की कोशिश कर रहा है करन पिशाचनी के पास सारे सवालों का जवाब रहता है वो हमें सब कुछ बता देगी अमोनिता हैरानी के साथ कहती है मा उसे सच में सब बता होता है हाँ पागल सब कुछ कल रात तयार रहना एक और चीज, तू एक सौधाइन है और सौधाइन को ये अश्टमी पूर्णिमा अमावस्या सब तारीखें याद होनी चाहिए इसका उनकी जिंदगी में बहुत बड़ा महत्व होता है यही वो दिन होते हैं जब हम जादू टोनगर के सिद्धियां हासिल करती हैं समझी? हाँ समझ गेमा, आगे से याद रखूँगी ये सबतारीखें इस तरफ ग्रेवियार्ट कोठी में रात के आड़ बच गय थे कायर और कच्छवा वांगला त्योहर के लिए डांस में पहनने के लिए सब के कपड़े लेकर आ गय थे यूग और अभी मन्यू वो कपड़े देख रहे थे कच्छवा अभी मन्यू को उसके कपड़े दिखाते हुए कहता है ये देख अभी मन्यू, ये तेरे लिए है कैसे लगे तुझे? अभी मन्यू मू बनाते हुए कहता है कैसे लगे क्या पूछ रहा है सभी एक जैसे ही तो है यूग लूंगी उठाते हुए अजीब सा मूँ बनाते हुए कहता है ये पहनना पड़ेगा क्या अभी मन्यू यूग को समझाते हुए कहता है और नहीं तो क्या ये पारम पर एक पुश आके यही पहना जाता है उस दिन और सब को पहनना पड़ता है ताकि सब एक जैसे दिखें यूग अभी मन्यू को मना करते हुए कहता है यार मैं अपने नॉर्मल कपड़े पैंट शर्थी पहन लेता हूँ न मैं थोड़ी गाउं का आदमी हूँ जो मुझे ये पहना कंपल सरी है अभी मन्यू फटाक से बोलता है अरे ये कैसी बाते कर रहे है तू तेरा तो इस गाउं से बहुत पूराना संबंध है भूल मत तू इसी गाउं का है और तेरा साल बात आया है तो देख भी ले ना वांगलातियोहार कैसे मनाया जाता है कायर भी अभी मन्यू का साथ देतुवे कहता है सही कहा अभी मन्यू ने तुझे ये पारंपरिक पोशाक पहनने भी पड़ेगी और साथ में डांस भी करना पड़ेगा युग मूँ फारते हुए कहता है क्या कहा डांस करना पड़ेगा कच्छुआ बीच में बोल पड़ता है हाँ युग वो भी कपल डांस दिन में वांगला त्योहर बनाया जाएगा और रात में डांस होंगे जिसमें लड़के और लड़की आपस में मिलकर डांस करते हैं ये कायर तो बिंदू के साथ कपल डांस की प्रैक्टिस भी करके आ गया कभी तो हमें आने में देर हो गई वरना हम तो कपड़े लेकर कपके आ गए थे बस मुझे ही कपल नहीं मिला तो सोचा अपनी वर्चू से पूछू पर हिम्मत ही नहीं हुई और कोई लड़की मेरे साथ डांस भी नहीं करना चाहती अभी मन्यू खुश होते हुए कहता है ये तो बहुत अच्छी बात हुई मतलब कल तू भी मेरे साथ रहेगा कच्वा मू बनाते हुए कहता है यार यहाँ पर मुझे कोई लड़की नहीं मिली और तू खुश हो रहे और तू भी मेरे साथ रहेगा का मतलब अभी मन्यू कच्वे को समझाता है मैं खुश इसलिए हो रहा हूँ क्योंकि कल वांगला त्योहार में जो मेला लगेगा उसमें हमें बहुत जरूरी काम करना है कच्वा जट से बोल पड़ता है कैसा जरूरी का? अभी मन्यू जवाब देता है कल हम बेले में सौधाइन का पता लगाएंगे कच्वा बोकलाहट के साथ फुशता है सौधाइन का पता लगाएंगे पर कैसे? अभी मन्यू जवाएंगे